नमस्कार दोस्तो टेक्निकल मुस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो अगर आप 12,000 रुपे के आसपास एक नया 5G स्मार्टपॉन सर्च कर रहे हैं तो आज की वीडियो आपके काम किया है क्योंकि आज मैं लेकिया आया हूँ रियल्मी नार्जो सरीस का एक बहतरीन 5G स्मार्टपॉन जो आपको मिलेगा 12,000 रुपे के अंदर नॉर्मली आपको ये एमेजन पर 13,000 रुपे का दिखा रहा होगा लेकिन वही पर आपको 1000 रुपे का कूपन मिल जाता है जिससे आपको ये 1000 रुपे और सस्ता मिल जाता है 4 128GB बेरन तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे इसकी अंबॉक्सिंग नजर डालेंगे इसके बेसिक फीचर्स लुप डिजाइन्स कैमरा पर देखते हैं कैसा रहता है ये स्मार्टपॉन आपके लिए तो बने रहे है मेरे साथ वीडियो में चैनल पर आयो फॉस्ट आता रहता हूं बिल्यू कलर का ये बॉक्स है जहां वाइट फॉन्ट में आपको सारी डिटेल्स मैंसर मिलती है येलो कलर में यहां पर रियल में की ब्रैंडिंग की गई है और बॉक्स पर आपको कहीं भी मुबाइल का डिजाइन नजर नहीं आएगा तो चलिए दोस्तों अब हम फटावट से इस बॉक्स को उपन करना सुरू करते हैं और देखते हमें बॉक्स कॉंटेंट में क्या क्या मिलता है और कैसा हमारा स्मार्टफॉन रहने वाला है ये हमने यहां पर बॉक्स कर दिया है जैसी हमारा बॉक्स उपन होता है दोस्तों तो यहां अंदर आपको एक नार्जो कलब जोईन करने का बारकोड दिया गया है और यहां पर मिलती है सेम इजक्टर पिन क्विक स्टार्ट गाइड यूजर मैन्वल फॉन को सैप्टी प्रदान करने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट टीप यू केस मिल जाता है अच्छी क्वालि यह आदे घंटे में मुबाइल को 50% चार्ज कर देगा 3A की मैक्सिमम आउटपुट इससे आपको मिलती है इसके बाद आपको मिलती है एक वाइट कलर की टाइप A2 टाइप C USB केविल केविल की लेंथ और क्वालिटी भी एवरेजी मिलती है हम आते हैं डेरेट स्मार्ट फ रहा है और सिलिम भी लग रहा है दोस्तों और है चारों तरप से राउंडेट और साइड में बिल्कुल राइट साइड में पावर ओन की जस्ट फर वॉल्यूम रॉकर्स पिंगपिन सेंसर उपर की साइट सेकंडरी माइक नॉइस केंसिलेशन के लिए लेफ साइड में सिम ब्राइटनेस कम ना हो जाए तो देखिए दोस्तों यहां पर डिस्प्ले में आपको ब्राइटनेस बहुत बढ़िया मिल जाती है 680 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस है एज और बैजल कौनर उपर से बहुत पतले हैं नीचे चिन थोड़ी सी ज़्यादा मिलती है हाला कि एबरेजी है इतनी ज़्यादा भी नहीं है आइकन आपको नजर आ रहे होंगे स्क्रॉल अप करते हैं यहां पर आपको सारे के सारे एप्लिकेशन भी नजर आ जाती है कुछ प्रिंस्टॉल एप्लिकेशन भी दी गई है इनको आप चाओ तो अनिस्टॉल भी कर सकते हैं ट बड़िया टच रिस्पॉंस आपको इस स्मार्टपॉन से मिल जाता है इसमें आपको मिलती है 6.72 इंच की फुल एजडी प्लस IPS LCD जिसका एस्पेक्ट रेसो है 20-9 इसक्रीन डेजुलेशन 1080 x 2400 पिक्सल और फिक्सल डेंस्टी 392 PPI की आपको इसमें मिलती है स्क्रीन टु बड़ि रेसो है इसका 91.40% 165.7 mm इसकी हाइट है 76 mm की वेड़ और थिकनेस है इसकी 7.8 mm की 190 ग्राम का है दोस्तो और इसकी अंदर 5000 इमेज की बैटरी लगी हुई है दो कलर वेरेंट में मिलेगा आपको ये स्मार्टपॉन इस्टेलर ग्रीन कलर वेरेंट जो की अब हमारे पास एविलेबल है और दूसरा नैबुला परपल कलर आता है दोस्तो मैं उसे रिकमेंट नहीं करूंगा वैसे क्योंकि उस पर डस्ट पार्टिकल काफी जल्दी बीजीवल होते है कैमरा के आसपास साप साप दिख जाते है बाकी जो बैक पैनल है वो काफी कमाल का मिलता है यहां पर आप लाइनिंग देख रहे होंगे चमकदार लाइने जो की लाइट के रिफ्लेक्शन में काफी अच्छे डिजाइन दे रही है काफी बढ़िया लग रहा है नीचे नार्जो की ब्रांटिंग बिल्कुल फ्लैड वैक फैनल है फ्लास्टिक बॉडी है दोस्तों मीन कैमरा तो 50 मेगाविक्सल का है और 2 मेगाविक्सल का डेफ्ट सेंसर कैमरा दिया गया है बाकी जो फ्रेंट में आपको पांचोल के अंदर मिलता है सेल्फी कैमरा वह 8 मेगाविक्सल का दिया गया है चलिए दोस्तों अब हम इसकी जो सेटिंग है इसे उपन करके सेटिं 128 GB का storage जिसमें से 16 GB के करीब अल्रेडी यूज हो चुका है बाकि आपको यूज के लिए फिरी मिल जाता है स्मार्टफॉन में और आप चाहो तो expandable memory 1TB तक बढ़ा सकते हैं storage type UFS 2.2 का आपको इसमें मिलता है इसके अलावा 5000 इमेज बैटरी को किया है display size बात करें इसके processor की तो दोस्तों इसमें 2.2 GHz का octa-core processor आपको दिया गया है और जो chipset आया है वो आपको media tag dimensity 6100 plus का मिलता है यह based है 6 mm के fabrication पर और Mali G57 के graphic आपको इसमें दिये गए हैं अब RAM management में जाएं तो यहां पर 4G RAM आपको देखेगी लेकिन RAM पर क्लिक करते हो तो यहां पर RAM expansion का option मिलता है इसे own करने के बाद आप चाओ तो RAM को सीधा दुगना कर सकते हो इसकी अलावा यहां camera details android hidden के साथ आता है यह smartphone LPDDR4X की RAM मिलती है दोस्तों आपको इस smartphone में एक चोटी सी नजर इसके camera पर भी डालते हैं तो camera को हम open कर लेते हैं जो भी permission मांगे allow कर दीजे दोस्तों ताकि हमारा जो camera है वो आच्छे से work करें तो object पर focus करते हैं तो colors बहुत बढ़िया आपको इसके camera से मिल जाते हैं देखिए दोस्तों यह natural color लग रहे हैं zooming power देखते हैं इसकी तो यहां पर यह zoom जाता है पूरा 10x तक 10x जूम में quality कुछ ऐसी आपको देखने को मिलेगी सही है नॉर्मली आपको अच्छा camera इसमें मिल जाता है प्राइस के इसाब से बाकी वीडियो मोड में आप इससे 1080p में 30fps, 720p में 30fps में full HD वीडियो सूट कर सकते हो night mode आपको मिलता है street mode दिया गया है इसके अरावा portrait अगर आपको background blur चाहिए तो portrait का use कीजिए 50MP camera यहां से enable होगा यहां से सिर्फ ज्यादा MB की photo बनेंगी बाकी collaborative ऐसी रहती है mode setting में आपको film, dual view video mode, panorama, time lapse, still shift, pro, slow motion और text, scanner जैसे option मिल जाते हैं वहीं पर इसका 8MP का selfie camera देखें तो मैं कहूंगा ज्यादा कोई खास नहीं लगा मुझे इसका selfie camera colors उतने बढ़िया नहीं लग रहे हैं इसके selfie camera से जितनी मुझे इससे उम्मीद थी दोस्तों यहां पर zooming support नहीं मिलता front camera से हाला कि photo capture करने के बाद थोड़ी सी और better clarity के साथ आपको यहां पर देखने को मिलेगी यह देखें दोस्तों जैसे मैंने photo capture किया तो आप देख सकते हैं यहां पर ठीक ठाग photo आपको इसके selfie camera से भी मिल जाती है तो friends यह था 12,000 रुपे के अंदर आने वाला Realme Narjo का एक बैतरीन स्मार्टपॉन Realme Narjo 60X मुझे price के इसाब से smartphone ठीक ठाग लगा क्योंकि इसमें आपको 120 Hz का refresh rate मिल रहा है full HD plus display मिल रही है 30 degree reward का fast charger और MediaTek Dimensity 6100 plus का chipset दिया गया है बाकी camera quality भी आपको ठीक ठाग मिल जाती है बैटरी बैकप बढ़िया मिल जाएगा तो friends अगर 12,000 रुपे में मिल रहा है तो आप इसे खरीद सकते हो बढ़िया deal रहेगी बाकी तो आपने अपनी पसंद होती है आप comment box में बताइए कैसा लगा इस price range के अंदर आपको ये smartphone क्या आप इसे purchase करना चाहोगे आसा करता हूं मेरे द्वारती की जानकारी आप सभी के जोरूर कुछ न कुछ काम आएगी जिससे आपको एक नया smartphone purchase करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी